तो बच्चों, ये देखो, ये क्या है? व्यंजनों का घर। और इन व्यंजनों में कौन कौन से व्यंजन है जो हम लोगों ने एलकेजी में किए थे? क से लेकर ह तक। और हमने इनको अभी रिवाइज भी किया है, रिसेंटली अभी हमने इनको नोटबुक में किया है है ना? क से लेकर ह तक। अब इनके घर में आज तीन और व्यंजन आएँगे और उन व्यंजनों को हम लास्ट में ऐड करते हैं। ह के बाद तीन और व्यंजन। तो व्यंजनों के घर में आज तो पार्टी है, तो उन्होंने अपने तीन और फ्रेंड को बुलाया है। ओके, तो आज व्यंजनों के घर में आ रहे हैं तीन और गेस्ट, और वो गेस्ट किसमें आ रहे हैं? मैम ने बताया आपको। कूच। ये देखो, ये क्या है? ये है रेल। क्या है? रेल। और किसकी रेल है? संयुक्त व्यंजनों की रेल। और इसमें कितने डिब्बे हैं? इसमें तीन डिब्बे हैं, क्योंकि संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? तीन होते हैं। पहले डिब्बे में कौन सा है? क्ष। क्ष, जिसको क और श दोनों को मिलाकर बनाया है, क्ष। ठीक है, तो ये हमारा पहला व्यंजन है संयुक्त का क्ष। और नेक्स्ट उसके बाद क्ष के बाद कौन सा व्यंजन आता है? त्र। त्र, जो त और र दोनों को मिलाकर बना है त्र। और लास्ट में तो हमारा ज्ञ आता है। लास्ट, ये व्यंजनों का लास्ट व्यंजन है ज्ञ। ग और य दोनों को मिलाकर बना ज्ञ। तो ये तीन डिब्बे क्यों बनाए हैं सिर्फ? क्योंकि संयुक्त व्यंजन जो है तीन हैं और ये आज किनके घर आए हैं? ये आए हैं आज व्यंजनों के घर। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे क्ष। क्ष, ठीक है, इसको लिख, लिखते कैसे हैं वो हम जानेंगे। और क्ष से क्या होता है? क्ष से होता है क्षत्रिय। क्या होता है? क्षत्रिय। क्ष से क्षत्रिय मतलब महान राजा या सैनिक जो बहुत बलवान होता है, बहुत शक्तिशाली होता है, है ना, उसको बोलते हैं क्षत्रिय। ओके, तो ये है क्ष। क्ष से क्षत्रिय। और एक क्ष से और भी वर्ड होता, एक शब्द होता है जिससे हम यूज करते हैं जब हमें किसी को सॉरी बोलना होता है। तो हम जब हमसे गलती हो जाती है तो हम सॉरी बोलते हैं इंग्लिश में, है ना। तो सॉरी को हिंदी में क्या बोलते हैं? क्षमा। क्या बोलते हैं? क्षमा। क वो किससे बनता है? क्ष से। क्षमा वर्ड किससे स्टार्ट हुआ? जो क्षमा शब्द है वो किससे स्टार्ट हुआ? क्ष से। क्षमा।
मम्मा मुझे क्षमा कर दो, पापा मुझे क्षमा कर दो, ओके, या माफ कर दो, है ना। तो क्ष क्षत्रिय, क्ष क्षमा, क्ष क्षण, बहुत सारे शब्द होते हैं क्ष से। तो अभी हम इसको लिखना सीखेंगे कि ये क्ष शब्द, जो क्ष लेटर है, क्ष व्यंजन है, वो कैसे बनता है। ओके, तो नोटबुक पे लिखने से पहले हम लोग लिखेंगे इसमें। तो ये क्या है? ये है आटा, जिसकी मम्मा गोल गोल क्या बनाती है? रोटी बनाती है, है ना। तो नोटबुक में लिखने से पहले हम लोग क्या करेंगे? ट्रेसिंग करेंगे। इस इंडेक्स फिंगर से हम लोग क्ष बनाएंगे, उसकी फॉर्मेशन कैसी होती है, उसके बाद हम लाइन्स में लिखेंगे। तो आपने ध्यान से देखना है, ओके। ये देखो, पहले मैम ने क्या बनाई? खड़ी रेखा, है ना। उसके बाद इस साइड मैम लेके गए एक स्लीपिंग रेखा। ये क्या है? स्लीपिंग रेखा, है ना। खड़ी रेखा के बाद इस साइड हम लेके गए स्लीपिंग रेखा। अब देखो ध्यान से, इस स्लीपिंग रेखा को हमने ऐसे ऊपर से गोल घुमाते हुए नीचे लेके आए। देखो नीचे लेके आए ना, गोल घुमाते हुए, है ना। अब इसको हमने नीचे से छोटा सा सी बनाते हुए ऐसे लेके जाना है। बनाया सी, पहले सीधी रेखा, फिर उसके बाद हम यहाँ से स्लीपिंग रेखा लेके गए, ऊपर से गोल घुमाते हुए नीचे लेके आए, छोटा सी बनाया। अब इसका हम क्या करेंगे, ऊपर से ऐसे गोल घुमाते हुए नीचे उसकी एक पूंछ बनाएंगे, जैसे द होता है ना, ऐसे करके गोल घुमाते ऊपर से नीचे अंदर की तरफ गोल घुमाते हुए नीचे लेके आएंगे, है ना। तो ये किसकी फॉर्मेशन है? ये है क्ष। क्या है ये? क्ष। एक बार फिर से करेंगे हम, ठीक है। आपको दो तीन बार प्रैक्टिस करनी है क्योंकि ये आपके लिए एक नया व्यंजन है, इसीलिए आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है। पहले हम लोग एक सीधी रेखा लेंगे, फिर एक स्लीपिंग रेखा बनाएंगे, ऊपर से उसको गोल घुमाते हुए नीचे लेके आएंगे, फिर ऐसे छोटा सी बनाएंगे, फिर उसको ऐसे गोल घुमाते हुए अंदर की तरफ नीचे लेके जाएंगे और ऊपर से लेटी रेखा, ऊपर से हम लेटी रेखा लगाएंगे, उसको ढक देंगे। तो ये है हमारा क्ष। तो अब हम इसको करेंगे नोटबुक में, ओके।
ये है हमारी हिंदी की नोटबुक। कैसे किया था हमने उसमें आटे में? सबसे पहले हमने सीधी रेखा लगाई, ध्यान से देखना, ओके, सीधी रेखा लगाई, फिर बीच बीच में से हमने एक स्लीपिंग रेखा लगाई, है ना, ये स्लीपिंग रेखा है ना, लेटी हुई रेखा। ऊपर से उसको घुमाते हुए गोल नीचे लेके आए, ठीक है। उसके बाद छोटा सा सी बनाया, उसके बाद उसको अंदर की तरफ गोल घुमाते हुए नीचे लेके आए और ऊपर से उसकी लेटी हुई रेखा से ढक दिया। ओके, तो एक बार फिर से करें। पहले सीधी रेखा, फिर लेटी रेखा, ऊपर से गोल घुमाते हुए ऐसे सी बनाया, फिर उसको हमने अंदर की तरफ मोड़ते हुए नीचे लेके आए, तो ऊपर से हमने उसको ढक दिया। ये क्या बना? क्ष। पहले सीधी रेखा, फिर स्लीपिंग लाइन से घुमाते हुए ऐसे नीचे लेके आए, फिर गोल घुमाते हुए अंदर नीचे लेके आए, तो ये है हमारा क्ष। तो इसी तरह आपने आज क्ष की प्रैक्टिस करनी है। कौन सा व्यंजन है? क्ष। ओके बच्चों, तो ये है आज का आपका PW। Bye bye, have a nice day.